Subscribe to our channel by clicking the red subscribe button and also click that bell icon for the latest uploads by our channel दोस्तो दूद पीना हम सभी को बहुत पसंद है दूद एक मातर ही ऐसा आहर है जब हम पैदा होते हैं तो सबसे पहले हमारे शरीर को प्राप्त होता है मा के दूद के बाद जो हम दूद लेते हैं दोस्तो वो एक animal product होता है जो के हमें एक जीवित पशू के द्वारा प्राप्त होता है और वह सारी चीजे जो हमें जीवित पशू के द्वारा प्राप्त होती हैं उनमें बहुत तरीके के amino acids, hormones और enzymes होते हैं जिसकी बज़र से उन्हें सही चीजों के साथ सही समय पर खाना बेहद महत्वपूर्ण है वरना बहुत सारी बीमारियों का कारणिया बन सकता है जिसके बारे में हम आने वाले वीडियो में बात करेंगे दोस्तो दूद पीना हम सभी को बहुत पसंद है दूद एक मातर ही ऐसा आहार है जब हम पैदा होते हैं तो सबसे पहले हमारे शरीर को प्राप्त होता है मा के दूद के पाद जो हम दूद लेते हैं दोस्तो वो एक एनिमल प्रड़क्ट होता है जो के हमें एक जीवित पशू के द्वारा प्राप्त होता है और वह सारी चीज़े जो हमें जीवित पशू के द्वारा प्राप्त होती हैं उनमें बहुत तरीके के एमीनो एसिद्स हॉर्मोन्स और एंजाइम्स होते हैं जिसकी वज़से उन्हें सही चीजों के साथ सही समय पर खाना बेहद महत्वपूर्न है परना बहुत सारी बीमारियों का कारणिया बन सकता है जिसके बारे में हम आने वाले वीडियों में बात करेंगे सान के शरीर को कई पोशक तद्वों की जरूरत होती है जो की केवल दूद और सिर्फ दूद से ही प्राप्त हो सकते हैं ऐसे में कहा जाता है कि जो लोग रोजाना दूद का सेवन नहीं करते हैं उन्हें बढ़ती उमर के साथ ही हड़ियों की समस्याय तथा कई और अन्य बिमारियों का सामना करना पड़ सकता है और बढ़ती उमर के बच्चों के लिए दूद पेना बहुत ही जरूरी होता है दूद अपने आप में ही एक संपुर्ण आहार है और दूद का हमारे शरीर पर सही तरीके से असर हो इसलिए दूद पीने से जुड़े कुछ नियमों के बारे में हमें पता होना चाहिए कई लोग ऐसे हैं जो दूद का रोजाना सेवन तो करते हैं लेकिन उनके शरीर को उसका पूरा असर नहीं प्राप्त होता वही कई लोग ऐसे हैं जिने दूद बिल्कुल नहीं पचता ऐसी कई चीजें हैं जिनका सेवन अगर दूद पीने से पहले या बाद में किया जाए तो होने वाड़ी केमिकल रियाक्शन हमारी बॉड़ी के लिए बहुत धानीकारत साबित हो सकती है आप दूद गलत समय पर गलत चीजों के साथ पी रहे हैं तो कई ऐसी बीमारिया हैं जो इसकी वज़ह से आपको हो सकती है इसलिए आपको कुछ साफधानियों के बारे में मैं यह आपे बताना चाहती हूं पेट, पाचन, पेशाब, तवचा यह सभी रोग तभी सबसे जादा होते हैं जब दूद का सेवन गलत तरीके से किया जाता है जरूरी है दूद पीना उतना ही जरूरी है इसको पीने के नियमों के बारे में जानना अगर दूद का सेवन सही तरीके से किया चाये तो यह अपने आप में ही एक ऐसा आहार है जो सारे पोशक तत्वों की कमी को हमारे शरीर से पूरा कर सकता है और लंबे समय तक हमारी शरीर को यह निरोगी और स्वस्त रखने में कायम हैं दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस समय पर और कैसे दूद का सेवन करना चाहिए किन चीजों के साथ दूद का सेवन बिलकुल भी नहीं करना चाहिए तथा अगर आप दूद को दवाई की तरह पर इस्तिमाल करना चाहते हैं तो वह कैसे किय जा सकता है और कई लोगों को दूद पच्छता नहीं है जिने सूट नहीं करता है तो वह ऐस्तिस्तिती में क्या कर सकते हैं इसे पहले बात करते हैं कि दूद कब नहीं पीना चाहिए दोस्तों खाना खाने के तुरंट पाथ कभी भी हमें दूद का सेवन नहीं करना चाहिए विदियो के शुरुवात में ही आपको बताया था मैंने कि दूद अपने आप में ही एक संपूर्ण आहार है और खाना खाने के बाद अगर अगर आप इसका सेवन करते हैं तो यह दूसरी बार खाना खाने के समान है और दूद को पचने में भी काफी समय लगता है जिससे आप खाना खाने के बाद दूद का सेवन बिलकुल भी ना करें आप खाना खाने के बाद दूद पीना ही चाते हैं तो आप दूद की और खाने की मातरा आधी आधी कर दें जैसे कि अगर आप चार रोटी खाते हैं तो दो रोटी ले और एक गलास दूद पीते हैं तो उसक नमकीन मसालेता स्नैक्स का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनके साथ दूद का तालमेल कुछ सही नहीं बैठता। ये सारी चीजे जब दूद के साथ ली जाती हैं तो आपके पेट में जा कर ये एसिडिक रियाक्शन्स कर देती हैं, जिसकी वज़से आपको पेट में गैस, आसिडिटी, ब्लोटिंग और पेट दर्थ की समस्या हो सकती हैं। इसलिए दूद के साथ खटी और नमकीन चीजों का सेवन ना करें। कभी भी हमें दूद का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे शरीर पर सफेज चकते हो सकते हैं, साथ ही हमें ल्यूकोडर्मा जैसी भयांकर बीमारी भी हो सकती हैं। इसलिए अभी तक साइन्टिफिकली प्रूफ तो नहीं हैं। लेकिन इन दोनों को साथ में लेना या आसपास लेना कोई सही नर्ड़ इसलिए भी नहीं हैं। क्योंकि दूद में बहुत मात्रा में कैल्शियम और प्रोटीन होता है और मचली और नॉनवेज में भी काफी मात्रा में प्रोटीन पाया चाता है। दूद के साथ अगर आप इन चीजों का सेवन करेंगे तो आपके पेट को और आपके आतों को डबल मेहनत करने पड़ेगी आपका खाना पचाने के लिए। इसलिए कभी भी मास या मचली के साथ में या बाद में दूद का सेवन ना करें। दूद के साथ या दूद के बाद दोस्तो कभी भी दही का सेवन नहीं कि अगर आप थोड़ा सा भी दही दूद में बिलाते हैं तो वह दही में कनवर्ट हो जाता है अगर आप दही और दूद को साथ साथ लेंगे या एक के बाद एक लेंगे तो यही प्रक्रिया आपके पेट में भी शुरू हो जाएगी जिसके वज़े से आपको digestive disorders का सामना करना पड़ सकता है इसलिए दूद या दही को साथ साथ या एक के बाद एक लेंगे अवाइड करना चाहिए तो दोस्तो अब बात करते हैं कि दूद का सेवन कप करना चाहिए आयुर्वेट के हिसाब से दूद पीने का उप्यूपत समय रात कमाना गया है दूद में ट्रिप्टो फैन नामे के एक अमीनो एसिट होता है जो कि आपकी माइंड और बॉड़ी को रिलाक्स करके अच्छी नीन लाने में ये हेल्प करता है आत भर के अंतराल में जब आपका शरीर कोई भी बोजन गरन नहीं कर रहा होता है ऐसे में दूद का लाब आपको सबसे जादा मिलता है और जो लोग रात के समय दूद पीकर सोते हैं उनका सुबा पेट भी खुल कर साफ होता है अगर आपका वजन बड़ा हुआ है या फिर समानने है तो ऐसे में आपके लिए सबसे उप्यूक तो होगा गाई का दूद पीना लेकिन अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो ऐसे में आपको भैंस के दूद का सेवन करना चाहिए कर ताकत और पोशक तत्व के हिसाब से देखा जाए तो भैंस के दूद से कहीं ज़्यादा लापकारी गाई का दूद होता है गाई के दूद का असर ना सिर्फ हमारी हट्डियों पर बलकि हमारे दिमाग पर हमारी तवचा पर और हमारे बालों पर इसका असर तेजी से दिखता है अगर आप गाय के दूद में सर्वोत्तम दूद खोज रहे हैं तो गिर गाय का A2 Milk अगर आपको मिलता है तो यहाँ अपने आप में किसी अमरिच से कम नहीं है समाना चाता है कि गिर गाय का जो दूद होता है वह सबसे शक्तिशाली हाई एनरजी लो फैट वाला दूद होता है गिर गाय का दूद थोड़ा महंगा जरूर होता है क्योंकि इसके एक गलास में समाने गाय के पांच गलास दूद के बराबर शक्ति होती है अगर आप अपना वजन गटाना चाहते हैं तो आप गिरगाई की दूद का भी सेवन कर सकते हैं यह वजन गटाने के लिए एक उत्तम सहायक हैं दूद को कभी भी दोस्तो ठंडा ना पिएं क्योंकि दूद वैसे भी बहुत आराम से पचता है और अगर आप ठंडा दूद पिएंगे तो यह और भी देरी से पचेगा इसलिए हमेशा नॉर्मल टेंपरेचर में दूद पिएं या तो दूद को थोड़ा सा गुन-गुना क अगर दूद इतने धीरे पचेगा तो ऐसे में आपको गैस की समस्य भी हो सकती है और दूद में स्वाद लाने के लिए अगर आप मिठास लाना चाहते हैं तो इसके लिए आप शेहद या मिश्री को दूद में मिला सकते हैं लेकिन चीनी का सेवन हमें दूद के साथ नहीं करना चाहिए क्योंकि चीनी जो है दूद के पोशक तत्वों को नश्ट कर देती है दूद सिर्फ बच्चों को ही नहीं हर उम्र के व्यक्ति को पीना चाहिए और आज के इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी नियमों के बारे में बताया है आगे से दूद का सेवन करते समय आप इन नियमों का पालन अगर करेंगे तो बेज़ा होने वाली समस्याओं से आप बच सकते हैं और दूद का अधिक से अधिक लाब आपके शरीर को मिल सकता है इसके वीडियो में बस इतना ही इसी तरह हेल्थ केर और बेबी केर से जुड़े वीडियो देखने के बेल नोटिफिकेशन को आउन कर देंगे तो आपको मेरे वीडियो के सारी नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाएंगे बाई